Dear students, now we shall read this new topic adjective and its kinds. आज हम Adjective और उसके प्रकार के बारे में पढ़ेंगे। Adjective क्या होता है? Adjective का मतलब होता है हिंदी में विशेषण। क्या होता है? विशेषण। और विशेषण क्या काम करता है? विशेषण का काम है किसी भी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताना। किसी भी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने का काम विशेषण करता है। मतलब an adjective is a word that qualifies a noun or a pronoun. किसी नाउन या प्रोनाउन के बारे में वो बताता है, क्वालिफाइज करता है। Adjective का काम ही है वह नाउन और प्रोनाउन को के बारे में विशेषता बताएगा, कुछ ना कुछ बताएगा Adjective नाउन के बारे में या प्रोनाउन के बारे में। आगे बात समझ में। नाउन, नाउन के बारे में जो बताता है वो Adjective, विशेषता बताएगा Adjective। प्रोनाउन के बारे में जो बताएगा वो adjective. That qualifies a noun और प्रोनाउन, इसकी डिफिनीशन Adjective. अब जो नाउन के बारे में बताएगा Adjective होता है, वो Adjective होगा, Adjective फ्रेज होगा, Adjective क्लाउज होगा। ठीक है ना। अब देखते हैं कि Adjective क्या होता है, Adjective को कैसे जानते हैं। Adjective को हम डिग्री से जानते हैं। ध्यान दीजिए, Adjective का नंबर नहीं होता, Adjective का जेंडर नहीं होता, Adjective का वॉइस नहीं होता। Adjective को हमेशा हम डिग्री से नापते हैं, डिग्री से जानते हैं, इसको डिग्री से इसको आंका जाता है, इसको डिग्री से जाना जाता है। Tall, taller, tallest, small, smaller, smallest, strong, stronger, strongest, beautiful, more beautiful, most beautiful, popular, more popular, most popular. बात समझ में? इसको हम डिग्री से जानते हैं Adjective को, ध्यान रखिएगा। और नाउन को हम नंबर से जानते हैं, जेंडर से जानते हैं, वॉइस से जानते हैं। नंबर से और जेंडर से जाना जाता है। कैसे राम लिख दिया तो राम का नंबर क्या है? सिंगुलर। जेंडर क्या है? मैस्कुलिन। लेकिन लिख दिया गया स्ट्रांग तो उसका क्या बताएँगे आप? नंबर क्या है, जेंडर क्या है? कुछ नहीं है। तो Adjective को हमेशा डिग्री से जाना जाता है, डिग्री से, ध्यान रखिए, डिग्री से Adjective को जाना जाता है। लेकिन नाउन को हमेशा नंबर, जेंडर और वॉइस से जाना जाता है। ठीक है, समझ में आया? तो ये होता है Adjective. क्या होता है? जो नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताने का काम करता है। ठीक है, अब Adjective के प्रकार कितने हैं? Kinds, types, types of adjective, kinds of adjective, adjective के प्रकार। तो Adjective मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। एक होता है पहला डिस, डिस्क्रिप्टिव Adjective या क्वालिटेटिव Adjective, अब दूसरा होता है डिटर्मिनर्स या रेस्ट्रिक्टिव एडजेक्टिव्स या लिमिटिंग एडजेक्टिव्स, तीन नाम से जानते हैं उसको, चाहे आप डिटर्मिनर्स कह दीजिए, चाहे आप उसको रेस्ट्रिक्टिव कह दीजिए, चाहे आप उसको लिमिटिंग एडजेक्टिव कह दीजिए। क्योंकि जो डिटर्मिनर होता है, ये डिटर्मिनर किसी भी नाउन के नाउन को ना, नाउन के बारे में क्या बताता है, उसकी आइडेंटिटी बताता है, उसकी क्वांटिटी बताता है, उसकी संख्या बताता है। आइडेंटिटी, क्वांटिटी और संख्या बताने का काम ये डिटर्मिनर करता है। दूसरी बात जानिए, डिटर्मिनर जो होता है ये अपने साथ नाउन जरूर लेगा, इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा। डिटर्मिनर हमेशा नाउन लेता है, डिटर्मिनर हमेशा अपने साथ नाउन लेगा, जरूर लेगा, लेकिन जो एक क्वालिटेटिव Adjective है ये लेंगे भी और नहीं भी लेंगे, लेंगे भी और नहीं भी लेंगे। तो ये पहला जो है वो डिस्क्रिप्टिव है या क्वालिटेटिव Adjective है, दूसरा डिटर्मिनर्स है, रेस्ट्रिक्टिव है और लिमिटिंग Adjective है। ठीक है, अब आपका डिस्क्रिप्टिव Adjective या क्वालिटेटिव Adjective जो है इसके तीन भाग हो जाते हैं। पहला क्या होता है, Adjective ऑफ क्वालिटी, दूसरा क्या होता है, प्रॉपर Adjective, और तीसरा हो जाता है पार्टिसिपल Adjective. ठीक है, पार्टिसिपल Adjective, क्योंकि जो पार्टिसिपल होता है ना ये भी Adjective का ही काम करता है, विशेषण का काम करता है। जैसे आपका आ जाएगा ए ब्रोकन चेयर, एक टूटी हुई कुर्सी, अ ब्रोकन चेयर, कुर्सी कैसी है, टूटी हुई है, टूटी हुई विशेषता बता रहा है नाउन की, चेयर की विशेषता बता रहा है, a broken chair. A singing girl, गाती हुई लड़की, ए वीपिंग गर्ल, रोती हुई लड़की, ए रनिंग ट्रेन, चलती हुई ट्रेन, ठीक है, ए ब्रंट कार, एक जली हुई कार। तो जितने भी प्रेजेंट पार्टिसिपल और पास्ट पार्टिसिपल होते हैं ये हमेशा विशेषण का ही काम करते हैं, किसी न किसी संज्ञा के बारे में कुछ ना कुछ बताते हैं, उसकी विशेषता बताते हैं, इसलिए वो प्रेजेंट पार्टिसिपल Adjective के रूप में भी आते हैं, विशेषण काम करता है प्रेजेंट और पास्ट। जैसे a singing girl, a sleeping boy, a drunken barber, पियक्कड़, पियक्कड़ नाई, नाई से नाऊ कहते हो, नाई, अ ड्रंकन बार्बर। तो Adjective of quality, proper Adjective और पार्टिसिपल Adjective ये डिस्क्रिप्टिव Adjective या क्वालिटेटिव Adjective के भाग है। तो Adjective ऑफ क्वालिटी जो होता है ये किसी भी संज्ञा के क्या बताएगा? शेप बताएगा, साइज बताएगा, कलर बताएगा, एज बताएगा, ओपिनियन बताएगा, पर्सनालिटी भी बताता है, मटेरियल बताता है, पर्पज बताता है, क्वालिटी बताता है, गुण दोष दोनों बताता है। किसी भी नाउन शेप बताएगा, साइज बताएगा, कलर बताएगा। तो क्या क्या हो सकता है इसमें? गुण दोष बताएगा नाउन का, जैसे रेड है, ब्यूटीफुल है, स्ट्रांग है, स्मॉल है, टाइनी है, ह्यूज है, इनॉर्मस है, एंशियंट है। ये सब क्या है? ये सब आपके, ये सब आपके क्या है? ये सब आपके adjective ऑफ क्वालिटी है। बात समझ में आया? तो क्या बताता है quality? Shape, size, colour, age, opinion, सब कुछ बताता है। दृष्टिकोण बताएगा, ऑप्टिमिस्टिक है कि पेसिमिस्टिक है, दोनों बताएगा। अच्छाई बताएगा, बुराई बताएगा, दोनों बताएगा। ये ये क्वालिटी, adjective ऑफ क्वालिटी। दूसरा क्या है? जो प्रॉपर adjective है, ये प्रॉपर adjective को हम व्यक्तिवाचक विशेषण कहते हैं। ये हमेशा बनते हैं प्रॉपर नाउन से बनते हैं। प्रॉपर नाउन से बनने वाले जो भी होंगे वो क्या होंगे? प्रॉपर adjective होंगे। जैसे इंडिया है, Indian, India Indian, America American, Pakistan Pakistani, China Chinese, Italy Italian. ठीक है, इस तरह प्रॉपर adjective प्रॉपर नाउन से बनते हैं और दोनों का पहला अक्षर कैपिटल लिखा जाता है। मतलब प्रॉपर नाउन का भी और प्रॉपर adjective का, जैसे इंडिया इंडियन, दोनों कैपिटल लेटर लिखे जाएंगे, पहला अक्षर कैपिटल लेटर होगा। इस बात का हमेशा ध्यान रखा जाता है। तो ये प्रॉपर adjective भी इसी क्वालिटेटिव adjective या डिस्क्रिप्टिव adjective के अंतर्गत आते हैं। इसको मैं समझा दिया पार्टिसिपल वाला कि पार्टिसिपल भी adjective का काम करता है। ठीक है, अब देखिए दूसरा जो है डिटरमिनर्स, रेस्ट्रिक्टिव या लिमिटिंग adjective है, इसके आठ भाग हैं। आठ भाग में क्या है? Adjective of quantity, adjective of number, demonstrative adjective, possessive adjective, distributive adjective, interrogative adjective, articles, <coughs> intensifying या एम्फेसाइजिंग adjective, ये सब आपके डिटरमिनर्स के अंतर्गत आते हैं। बात समझ में आ गया? तो ये जितने हैं ये अपने साथ नाउन जरूर लेंगे, ये अपने साथ नाउन लेंगे, नाउन जरूर लेंगे, लेकिन ये क्वालिटेटिव adjective जो है ये नाउन लेता भी है और नहीं भी लेता है। ठीक है, समझ में आया बात? अब देखिए ध्यान से समझिए इसको।
अब जितने भी हैं आपके डिस्क्रिप्टिव या क्वालिटेटिव Adjective, इसको हम अलग-अलग चर्चा करेंगे। Adjective ऑफ क्वालिटी क्या है, प्रॉपर Adjective क्या है, पार्टिसिपल Adjective, ये सब की चर्चा अलग-अलग हम करेंगे। ठीक है, इतना समझ में आ गया? ध्यान रखिए कि जो क्वालिटेटिव Adjective होगा हमेशा याद रखिए कैसा है, किस प्रकार का है, हाउ या व्हाट काइंड ऑफ लगाकर जो उत्तर हमें मिलेगा वो हमेशा Adjective ऑफ क्वालिटी होगा, क्वालिटेटिव Adjective होगा। ठीक है, क्योंकि हमेशा याद रखिए Adjective को हमेशा डिग्री से, डिग्री से देखा जाता है और नाउन को हमेशा नंबर, जेंडर और वॉइस से देखा जाता है। ठीक है, तो ये Adjective हो गया, Adjective परिभाषा हो गई और उसके प्रकार हो गए। Adjective क्या है? किसी भी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने का काम Adjective का होता है। ठीक है, अब इसकी अलग-अलग चर्चा करेंगे, अलग-अलग इसकी व्याख्या हम करेंगे। ठीक है, अगले वीडियो में। ठीक है, इतना समझ में आ गया होगा, इतना तैयार रखिए, इतना और इतना तैयार रखने के बाद फिर अगला टॉपिक हम पढ़ाएंगे, उसको ध्यान समझिए। That's all, thank you.